दोस्तों आप सभी का welcome एक बार फिर से। और दोस्तों आज इस वीडियो में हम unboxing करेंगे और चेक करेंगे ये stainless steel tiffin box, lunch box, जो भी कह सकते हो आप इसे। तो चलिए दोस्तों बॉक्स ओपन कर लेते हैं, निकालते हैं इस lunch box को बाहर। तो देखिए दोस्तों ऐसा कुछ है lunch box आपको देखने को मिल जाता है। एंड देखिए काफ़ी अच्छी पैकेजिंग यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको सिक्स लॉक्स मिल जाते हैं, एक एक साइडों में दे रखा है एंड दो इस साइड एंड दो इस साइड दे रखा है। तो इस वजह से दोस्तों जो इसकी लिड है वो काफ़ी ज़्यादा टाइट रहती है एंड काफ़ी सेफ रहती है, अपने आप ये इजीली ओपन नहीं होगा टिफ़िन। तो इसे देखिए हम ओपन कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों ऐसे कुछ आपको इसकी लिड मिल जाती है। एंड यहाँ पे देखिए आपको प्रेशर रिलीज़ करने के लिए एक छोटा सा बटन मिल जाता है, ये देखिए, इससे आप इसका जो प्रेशर है, जो वैक्यूम है वो रिलीज़ कर सकते हो। एंड ट्रांसपेरेंट है एंड काफ़ी अच्छी इसकी बिल्ड क्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है, काफ़ी ड्यूरेबल है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। एंड इस साइड से अगर आप देखोगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको देखिए सिलिकॉन की काफ़ी अच्छी यहाँ पे सील मिल जाती है, जिसकी वजह से दोस्तों ये पूरी तरह से लीक प्रूफ बन जाता है ये lunch box. तो इसको रखते हैं हम थोड़ा साइड में। एंड यहाँ पे दोस्तों देखिए आपको स्टेनलेस स्टील का हमारा जो मेन पार्ट है lunch box का वो मिल जाता है। तो ये पूरी तरह से देखिए स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है। एंड यहाँ पे देखिए आपको थ्री कंपार्टमेंट्स मिल जाते हैं। एंड इनकी जो दोस्तों यहाँ पे कैपेसिटी है वो भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। देखिए साइज़ में काफ़ी ज़्यादा है ये, तो यहाँ पे आप अच्छी क्वांटिटी में खाना जो है वो स्टोर कर सकते हो, इसमें रख सकते हो। एंड ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, देखिए बिल्कुल भी, देखिए मैं अगर ज़ोर लगाऊँ तो देखिए बिल्कुल भी ये बैंड नहीं हो रहा है। देखिए ऐसा नहीं है कि ये काफ़ी सॉफ्ट है या वीक है, देखिए बिल्कुल भी बैंड नहीं हो रहा, ज़रा सा भी इसमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का ड्यूरेबल मटीरियल यहाँ पे दे रखा है। एंड दोस्तों ये स्टेनलेस स्टील का है। एंड स्टेनलेस स्टील दोस्तों खाने की जो चीज़ें होती है उनको रखने के लिए पूरी तरह से सेफ होता है। एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको ये नीचे वाला पोर्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पे देखिए आपको स्टेनलेस स्टील का एक spoon भी मिल जाता है। एंड यहाँ पे देखिए आपको स्टेनलेस स्टील की देखिए स्टिक्स भी मिल जाती है, ये देखिए। तो अगर आपको स्टिक्स यूज़ करने आती है तो देखिए आप स्टिक्स भी यूज़ कर सकते हो, स्टेनलेस स्टील की बनी हुई है एंड काफ़ी अच्छी इसकी क्वालिटी है, ये देखिए देख सकते हो आप। एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको एक स्टेनलेस स्टील का spoon मिल जाता है। एंड ये भी दोस्तों काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दो ये एक्स्ट्रा चीज़ें भी मिल जाती हैं। एंड दोस्तों इन दोनों ही चीज़ों को रखने के लिए देखिए यहाँ पे आपको सेंटर में एक स्लॉट मिल जाता है, तो यहाँ पे देखिए आप इन्हें रख सकते हो। ये देखिए पूरी तरह से देखिए ये इसके अंदर सेट हो जाता है। तो देखिए साइडों में नहीं होगा, ये देखिए पूरी तरह से इसमें आपको स्पेस मिल जाता है ये चीज़ें रखने के लिए। एंड यहाँ पे दोस्तों आप देखिए जो हॉट वाटर है, गर्म पानी भी डाल सकते हो। एंड गर्म पानी यहाँ पे आप डाल के देखिए इस लंच बॉक्स को इस तरीके से आप यहाँ पे पैक कर सकते हो। तो जो इसके अंदर आपने फूड रखा होगा, खाने वाली जो भी चीज़ रखी होगी वो गर्म हो जाएगी। तो दोस्तों आप इसमें यहाँ पे एडिशनली गर्म पानी भी ऐड कर सकते हो। एंड दोस्तों इस पार्ट की भी जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है, काफ़ी ड्यूरेबल है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का यहाँ पे प्लास्टिक यूज़ किया गया है। एंड यहाँ पे दोस्तों अगर मैं लॉक्स की बात करूँ तो लॉक्स भी जो इसके हैं वो काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। देखिए यहाँ पे आप देख भी सकते हो इनका जो प्लास्टिक है काफ़ी अच्छा दे रखा है, काफ़ी ड्यूरेबल दे रखा है। एंड देखिए दोस्तों नीचे से लंच बॉक्स आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है।
तो यहाँ पे दोस्तों आपको इस लंच बॉक्स में डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों एक लीक प्रूफ टेस्ट करके देखते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमारे पास ये पानी है, पानी में मैंने थोड़ा सा फूड कलर मिला दिया है, देखिए। तो तीनों ही कंपार्टमेंट में हम थोड़ा थोड़ा ये पानी डाल देते हैं। एंड दोस्तों अब हम इसको क्लोज़ कर देते हैं। तो चलिए दोस्तों ट्राई कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल भी पानी इसमें से इस साइड से बाहर नहीं आया है। अब एक बार इस साइड से भी ट्राई कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों इस साइड से भी बिल्कुल भी पानी बाहर नहीं आया है। इस साइड से ट्राई कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों इस साइड से भी बिल्कुल भी पानी बाहर नहीं आ रहा है। तो देखिए दोस्तों इस साइड से भी बिल्कुल भी पानी नहीं आ रहा है बाहर। तो दोस्तों पूरी तरह से जो लंच बॉक्स है ये लीक प्रूफ है, ये दोस्तों प्रूफ हो चुका है। तो दोस्तों ये लंच बॉक्स आप डेफिनेटली परचेज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का दोस्तों ये लंच बॉक्स है।